हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Trade Booster में, जहां हम शेयर्स को करते हैं एनालाइज TECHNICAL और फंडामेंटल बेसिस पर और आपको देते हैं बाइंग कॉल, बाइंग प्राइस और टारगेट के साथ। अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल Trade Booster को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो और मेरे हर सेशन का अपडेट मिलता रहे। एंड अगर अभी तक आप मेरे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो मेरे TELEGRAM CHANNEL का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सो आप मेरा TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड मेरे ट्विटर का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सो आप मुझको ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और चलिए अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना कोई टाइम ख़राब किए और देखते हैं कि आज का अपना मेन टॉपिक क्या है। सो फ्रेंड्स, मेन टॉपिक है एक ऐसा stock जो विजय केडिया सर का फेवरेट stock है, जिसका नाम मैंने रखा है नेक्स्ट ऑन मोबाइल। ये है एक टर्न अराउंड स्टोरी एंड इसका नाम नेक्स्ट ऑन मोबाइल ही क्यों रखा गया है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, चलिए देखते हैं इसको और करते हैं अपना एनालिसिस स्टार्ट। सो ध्यान से देखिए इस कैंडलस्टिक चार्ट को। ये चार्ट है ऑन मोबाइल का, जिसके अंदर बाइंग कॉल दी गई थी करीबन 50 के आसपास में। वहाँ से इसने जो हाई लगाया है 150 के आसपास का लगाया है और इसने जो रिटर्न दिया है फ्रेंड्स वो है एक सौ तिरानवे पॉइंट उनचास परसेंट का within seven month two week four days, यानी कि कंपनी 3 गुना हो गई है साढ़े सात महीने में। इसलिए मैंने जो दूसरी कंपनी का नाम रखा है वो रखा है नेक्स्ट ऑन मोबाइल। और आपको पता है कि ये जो ऑन मोबाइल कंपनी थी ये एक टर्न अराउंड स्टोरी थी एंड जिस कंपनी को अभी हम एनालाइज करेंगे वो भी एक टर्न अराउंड स्टोरी है। तो चलिए देखते हैं कैसे फंडामेंटल हैं उस कंपनी के। सो फ्रेंड्स, जिस कंपनी को हम एनालाइज करने जा रहे हैं उसका मार्केट कैप है 2400 करोड़ का एंड 2400 करोड़ के मार्केट कैप के साथ में उसका ऑपरेटिंग profit मार्जिन है करीबन 12% के आसपास का और रिटर्न ऑन इक्विटी सवा चार के आसपास का है जो कि कम है and return on capital employed भी सवा तीन के आसपास का है जो कि कम है। कंपनी के ऊपर डेट है करीबन 22 करोड़ के आसपास का, लेकिन उसके कंपैरिजन में साढ़े चौहत्तर करोड़ के आसपास का फ्री कैश ही पड़ा हुआ है। अगर हम रिजर्व को भी साइड में रख दें तो कंपनी इसी फ्री कैश से करीबन 3 बार अपने इस डेट को क्लियर कर सकती है। कंपनी के ऊपर करंट लाइबिलिटी 170 करोड़ की है और करंट एसेट है 935 करोड़ के। तो ये जो करंट रेशियो निकल कर आता है वो आता है करीबन साढ़े पाँच के आसपास का और प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो है। आपसे ये भी बता दें कि प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़ीरो क्यों है, करीबन 23% के आसपास एफ आई आईज होल्ड करते हैं सात परसेंट डी I Is hold करते हैं और बाकी की होल्डिंग पब्लिक के पास में है। एंड बात करें अगर कंपनी के वैल्यूएशन की तो चवालीस के आसपास के पी पर ट्रेड कर रही है कंपनी। पैक रेशियो है करीबन चार के आसपास का और पीबी रेशियो है दो के आसपास का, यानी कि वैल्यूएशन मॉडरेट है, ना तो यहाँ पर कंपनी सस्ती है और ना ही महंगी है। एंड अब हम देखें पी एंड एल स्टेटमेंट इस कंपनी का, सो चलिए देखते हैं। सो ध्यान से देखिए दोस्तों इस पी एंड एल स्टेटमेंट को। सेल्स 2010 में पाँच सौ सतासी करोड़, चार सौ तिरपन, एक सौ इक्यासी और धीरे धीरे उसी तरीके से बढ़ती गई और बढ़ने के बाद में फिर से कम हुई। अभी करंटली है 590 करोड़ के आसपास। तो 2010 में पाँच सौ सतासी करोड़ की थी और 2021 का कैलकुलेट करते हैं तो 2021 का जो फाइनेंशियल ईयर था उसमें 524 करोड़, यानी कि 10 साल में बढ़ने के बजाय कम हो गई इसकी जो टॉप लाइन है, सेल्स ग्रोथ है। एंड बात करें नेट profit की तो नेट profit 21 करोड़, 22 करोड़, माइनस उनासी, माइनस सतहत्तर, ऐसे ही कभी प्लस में कभी माइनस में, और 2020 में माइनस दो सौ छत्तीस। तो अब आप कहेंगे कि यार तुम तो इसको टर्न अराउंड स्टोरी बता रहे थे, एंड इसका तो पी एंड एल स्टेटमेंट भी ख़राब है, फंडामेंटल भी कोई खास नहीं है, प्रमोटर्स की होल्डिंग भी जीरो है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी कम है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी कम है। बट मेन पॉइंट कहाँ आता है, चलिए देखते हैं कि वो मेन पॉइंट क्या है जिस वजह से ये टर्न अराउंड स्टोरी है। ध्यान से देखना जो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये हैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट, जिसमें सेल्स, ऑपरेटिंग profit मार्जिन और नेट profit को हम एनालाइज करेंगे। अब ध्यान से देखिए, सितंबर 2018 में 205, देन एक सौ इक्यासी, देन दो सौ इकहत्तर, देन एक सौ साठ, पचासी, पचासी। तो इसका मतलब 2018 से दो हज़ार, दो हज़ार अठारह के सितंबर से 2019 के दिसंबर तक ये 205 से 85 पर आ गई। एंड 2018 में जो 34 करोड़ का नेट profit था वो घटते हुए करीबन माइनस नौ करोड़ में आ गया। एंड ऑपरेटिंग profit मार्जिन 21 परसेंट, बाईस परसेंट से घट के करीबन माइनस दो सौ परसेंट पर आ गए। लेकिन अब मार्च 2020 के बाद में इसमें क्या हुआ है ज़रा उसको देखिए ध्यान से। चौवन करोड़, अठहत्तर करोड़, एक सौ नौ करोड़, एक सौ चौंतीस करोड़, दो सौ करोड़, एक सौ चवालीस करोड़, zero point six two percent, eight point four two percent, ten percent, fourteen percent, twelve percent और साढ़े चार, सवा नौ और तैंतीस करोड़ एंड करीबन साढ़े सात करोड़ के आसपास। तो ये जो कंपनी है ये क्वार्टरली रिजल्ट पर टर्न अराउंड कर रही है। अब मेन पॉइंट ये आ जाता है कि अगर ये कंपनी अपने क्वार्टरली रिजल्ट पर टर्न अराउंड कर रही है तो जो इसका stock है क्या वो भी गिरने के बाद में टर्न अराउंड कर रहा है, क्या वो भी अप ट्रेंड में यहाँ से स्टार्ट हो रहा है बाइंग के लिए या नहीं? तो चलिए देखते हैं दोस्तों। तो अब हम फिर से आ चुके हैं कैंडल स्टिक चार्ट पर और देखेंगे उस कंपनी को जो टर्न अराउंड कर रही है और नेक्स्ट ऑन मोबाइल है अपना। तो दिल थाम कर बैठिए दोस्तों, आपके सामने पेश है नेक्स्ट ऑन मोबाइल। कंपनी का नाम है तेजस नेटवर्क।
हाँ, ये वही है विजय केडिया सर का फेवरेट stock. एंड जैसे फंडामेंटल में कंपनी टर्न अराउंड कर रही है वैसे ही चार्ट भी इसका टर्न अराउंड कर रहा है। ध्यान से देखना इस चार्ट को, यहाँ गिरावट चल रही थी इसमें, जैसे जैसे कंपनी की परफॉर्मेंस बिगड़ रही थी और जैसे ही कंपनी की परफॉर्मेंस सुधरनी स्टार्ट हुई वैसे ही इसके अंदर टर्न अराउंड स्टार्ट हुआ है। अब मेन पॉइंट ये है कि क्या हमको इस कंपनी के अंदर बाइंग करनी चाहिए। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर इसके अंदर जो वॉल्यूम आया है उस वॉल्यूम के साथ में ये कंपनी सर्किट टू सर्किट भाग रही है, ठीक है। तो जब कोई कंपनी सर्किट टू सर्किट भागती है तो उसके अंदर आप बाइंग नहीं कर पाते। तो अब करना ये है कि इसमें थोड़ा सा सर्किट खुले, थोड़ी सी कंपनी नीचे आए, रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा अच्छा हो, तब इसके अंदर बाइंग की जाएगी। अभी इसके अंदर फ्रेश बाइंग ना तो है और ना ही आप कर सकते हैं। और इस कंपनी के अंदर बाइंग केवल इस वजह से नहीं की जाएगी कि विजय केडिया सर इसके अंदर investment कर रहे हैं, इसलिए नहीं की जाएगी। केवल इसके अंदर investment की जाएगी क्योंकि कंपनी टर्न अराउंड कर रही है और टर्न अराउंड स्टोरी है। एंड यहाँ से ये कंपनी मिनिमम 450 के आसपास तक जाएगी ही जाएगी। अभी 260 पर खड़ी है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ में शेयर किया है विजय केडिया सर का फेवरेट stock और next on mobile with a turn around story. And so friends, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो Like शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए अब चलते हैं, बाय बाय।